Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं प्रोस जिसका नाम है the open window. सो पहले मैं आपको हिंदी में थोड़ी सी स्टोरी बता देती हूँ। मैंने एक अलग से वीडियो बनाई हुई है जिसमें पूरी डिटेल में मैंने आपको पहले हिंदी में स्टोरी बता रखी है, आप उसे देख लेना। उसके बाद जब आप इस वीडियो को देखोगे तो आपको आधी से ज़्यादा जो वीडियो है, मैटर है जो, वो समझ में आ जाएगा। इसमें एक पर्सन होता है जिसका नाम होता है नटल। नटल है जो ये नर्वसनेस यानी कि इसको कोई ना कोई बीमारी होती है, जिसके कारण डॉक्टर इसको कहते हैं कि तुम एक गांव जो रूरल एरिया है वहाँ पर जाओ, वहाँ का जो शांत माहौल है शायद उससे तुम्हारी जो बीमारी है, तुम्हारी जो हेल्थ है वो सही हो जाए, ठीक है। इसीलिए क्या होता है कि इसकी एक सिस्टर होती है, वो उसे एक गांव का यानी कि एड्रेस देती है, वहाँ के लोगों के बारे में इंट्रोडक्शन एक पेज पर लिखकर दे देती है और कहती है कि तुम वहाँ पर चले जाओ। फिर ये जो नटल होता है वो एक घर में जाता है, उस घर की जो मालकिन होती है उनका नाम होता है सेपलटन। इनकी एक नीज़ होती है जिसका नाम होता है वीरा। नीज़ का मीन्स होता है भतीजी। तो ये जो वीरा होती है इसको क्या है कि ये एक अच्छी स्टोरी टेलर है, ये किसी भी चीज़ को, किसी भी सिचुएशन को देखकर उसी टाइम एक स्टोरी क्रिएट कर देती है। फिर ये जो वीरा होती है ये नटल को एक स्टोरी बताती है और जो नटल है वो इसकी स्टोरी पर विश्वास कर लेता है। और लास्ट में क्या होता है कि उसकी स्टोरी सुनकर जो इंसिडेंट, जो सिचुएशन होती है उसको देखकर नटल घबरा जाता है और वहाँ से भाग जाता है। इसको गांव वाले एरिया में भेजा इसलिए गया था ताकि इनकी जो हेल्थ है वो सुधर जाए, ठीक है, उसमें सुधार हो जाए। लेकिन जब वो स्टोरी सुनता है, वहाँ की सिचुएशन देखता है, तब ये और ज़्यादा नर्वस हो जाता है। उस छोटी सी बच्ची को नहीं पता था कि ये बीमार है, तो वो भी स्टोरी सुना देती है, जिसके कारण इनकी जो हेल्थ होती है वो और ज़्यादा ख़राब हो जाती है। तो उसी के बारे में क्वेश्चन आपका बन सकता है, या तो आपको समरी से रिलेटेड क्वेश्चन लिखना, क्वेश्चन आएगा तो आपको पूरी समरी लिख देनी है, या फिर आपका जो क्वेश्चन है वो वीरा का करेक्टर स्केच आ सकता है। तो उसमें भी आपको क्या करना है कि जो वीरा है उसकी जो भी बातें हैं उसके बारे में आपको आंसर में लिखना है पॉइंट्स के अकॉर्डिंग। जैसे कि <clears throat> उसकी एज बता दोगे, सबसे पहले उसका इंट्रोडक्शन, <clears throat> उसके बाद उसका यानी कि वो एक अच्छी स्टोरी टेलर है, ठीक है, गुड स्टोरी टेलर, इस तरीके से दो या तीन पॉइंट्स बनाना और लगभग आपको लिखनी वहाँ पर समरी ही है, ठीक है। स्टोरी टेलर में आपको सारी समरी लिख देनी है कि किस तरीके से नटल है जो उसको हेल्थ इश्यूज होती हैं वो गांव वाले एरिया में आते हैं, उनके घर पर आता है, फिर जब वीरा उसको देखती है तो उसके आगे सारी स्टोरी, वो जो भी आपकी समरी है वो आप लिख देना, ठीक है। इस तरीके से आपको अपने जो आंसर है वो लिखने हैं। क्वेश्चन दो तरीके के बन सकते हैं, एक वीरा का करेक्टर स्केच और जो दूसरा क्वेश्चन है वो आपका कोई भी बनता है the open window topic में से, तो आपको पूरी समरी ही लिखनी है। सो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक the open window.
In the story, Frampton Nuttel, who is suffering from nervousness, goes to a calm and quiet place for his treatment. जो नटल है वो नर्वसनेस की जो प्रॉब्लम है, जो बीमारी है, उससे सफ़र कर रहे होते हैं, इसीलिए डॉक्टर के द्वारा एडवाइस दी जाती है कि उन्हें एक काम शांत प्लेस पर जाना चाहिए। He calls on a friend, family friend there. तो ये अपने वहाँ पर कोई एक फैमिली फ्रेंड होता है, वहाँ पर जाते हैं। He meets a fifteen year old girl Vera. उसके बाद ये एक लड़की से मिलती हैं जिसका नाम होता है वीरा, और ये जो वीरा है ये पंद्रह साल की होती है। She is a very calm and confident girl. Vera है जो वो बहुत ही ज़्यादा काम शांत लड़की है और कॉन्फिडेंट गर्ल है। She tells, वो बताती है Frampton that her aunt Mrs Sappleton will soon come downstair. तो जो वीरा है वो नटल को बताती है कि जो मिसेस सैपलटन है जिनसे वो मिलने आए हैं वो थोड़ी ही देर में आ जाएंगी, अभी वो छत पर हैं तो वो थोड़ी देर में नीचे आ जाएंगी। He had with him, तो इसके साथ ही क्या होता है, जो नटल है उसके पास कुछ लेटर्स होते हैं, the letter of introduction given to him by his sister. तो जो नटल है उनके पास कुछ लेटर्स होते हैं जिसमें इंट्रोडक्शन दिया होता है उस एरिया के कुछ लोगों के बारे में, और ये जो लेटर्स हैं ये नटल को उनकी सिस्टर के द्वारा दिए जाते हैं। His sister told him that in the countryside he will meet only a few people. तो यहाँ पर उनकी सिस्टर के द्वारा कहा जाता है कि जब तुम उस एरिया में जाओगे तो मैं तुम्हें कुछ इंट्रोडक्शंस कुछ लोगों के बारे में बता देती हूँ जिससे कि तुम उन लोगों से मिल लेना। If he feels unhappy there, और अगर तुम्हें वहाँ पर खुशी नहीं मिलती है, इस कंडीशन में डेट्रियोट, तो इससे क्या होगा कि जो नटल है उसकी कंडीशन और ज़्यादा ख़राब हो सकती है। इसीलिए वो कुछ लोगों का यानी कि इंट्रोडक्शन दे देती है ताकि वो अकेला घर पर ना बैठा रहे। अगर वो वहाँ पर भी अकेला रहेगा तो इससे क्या होता है कि उसकी जो कंडीशन है वो और ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, वो लोनली फील करेगा। इसीलिए वो कुछ लोगों का इंट्रोडक्शन वगैरह दे देती है ताकि तुम वहाँ पर कुछ लोगों से मिल लेना। Vera ask him whether he know many people there. तो जो वीरा है वो मिस्टर नटल से पूछती है क्या तुम यहाँ पर बहुत सारे लोगों को जानते हो। ही रिप्लाई टू हर, तो जो नटल है वो वीरा को कहते हैं he did not know anybody here, कि वो किसी को भी यहाँ पर नहीं जानता। His sister who visited the place four year back give him letter of introduction to some of the people. वो वीरा को बताता है कि मेरी जो सिस्टर है वो यहाँ पर चार साल पहले आई थी और उसने मुझे कुछ लोगों के इंट्रोडक्शन दिए हैं जिनसे मैं यहाँ पर मिल सकता हूँ। He said that, इसके साथ ही वो कहता है he only knew her aunt's name and address, कि वो जिस लेडी से आपके घर मिलने आया है मतलब कि मिसेस सैपलटन से, तो उसके बारे में भी वो सिर्फ उनका नाम जानता है और उनका एड्रेस जानता है, इसके अलावा वो उनके बारे में कुछ भी नहीं जानता। अब ये जो बात थी ये वीरा के लिए होगी प्लस पॉइंट।
अब यहीं से जो वीरा है वो अपनी जो स्टोरी है वो स्टार्ट करेगी। Vera told him that, Vera उसे कहती है अबाउट थ्री इयर्स अगो, कि तीन साल पहले, क्योंकि इसने क्या कहा था कि मेरी सिस्टर चार साल पहले आई थी, तो ये सोचती है कि अगर वो चार साल पहले आई है तो मैं चार साल पहले वाली तो कोई बात बता नहीं सकती, तो मैं क्या करती हूँ तीन साल पहले वाली बात बताती हूँ। तो ये क्या कहती है कि तीन साल पहले क्या हुआ था, her aunt's husband and her two brothers have gone out for shooting, कि उसके जो आंट है उनके हस्बैंड और हस्बैंड के दोनों भाई, ये सभी कहाँ पर जाते हैं, शूटिंग के लिए जाते हैं, शिकार के लिए। She pointed to a large window that open in the lawn. फिर उसके बाद जिस रूम में वो बैठे होते हैं वहीं पर क्या है कि उस रूम की जो विंडो होती है उसकी तरफ वो इशारा करती है, कहती है कि ये विंडो है ना जो, ये हमेशा खुली होती है, और खुली किस तरफ होती है, जैसे कि उस विंडो को खोलने के बाहर वाला जो एरिया है वहाँ पर लॉन बना हुआ है, बगीचा। She told him that, वो उसे कहती है they had all gone out from that window and never return. वो कहती है कि जो आंट के हस्बैंड है और उनके जो दो भाई हैं वो इसी विंडो से तीन साल पहले एक बार गए थे शिकार के लिए और उसके बाद वो कभी भी वापस नहीं आए। The wet spongy ground swallowed them and also their bodies were never recovered, कि वो जो दलदली इलाका था, ग्राउंड था, उसने उन लोगों को निगल लिया, यहाँ तक कि हमें उनकी जो डेड बॉडीज़ है वो भी नहीं मिली। यानी कि तीन साल पहले क्या है वो शिकार पर गए थे और उसके बाद वो कभी भी नहीं आए, ना ही हमें उनकी कोई डेड बॉडीज़ वगैरह मिली। She further said that, इसके साथ ही वो कहती है Mrs Sappleton always keep this window open until it is dark in the hope. तो ये क्या कहती है कि जो मिसेस सैपलटन है मीन्स उनकी आंट, वो हमेशा इस विंडो को खुला रखती है जब तक कि अंधेरा ना हो जाए। इन द होप दैट, इस उम्मीद में they would come back some day, कि वो एक ना एक दिन वापस जरूर आएँगे। समटाइम्स, कभी-कभी, Vera also feels that some day they will come through that window along with their dogs as they did before. तो वीरा वो कहती है कि कभी-कभी मुझे भी ऐसा फील होता है कि शायद ये लोग सभी एक दिन वापस ज़रूर आएँगे। इसके साथ ही एक डॉग है वो भी इन लोगों के साथ गया था, वो भी आएँगे एज डिड बिफोर, जैसे कि ये पहले शिकार करके वापस आते थे। इन द मीन टाइम जब वीरा नटल से बात कर रही होती है तभी क्या होता है कि मिसेस सैपलटन कम, अब यहाँ पे जो वीरा की आंट है वो आ जाती है जिससे कि नटल मिलने आया था। And apologised for being late, और वो कहती है कि मुझे माफ़ कर दो कि मैं थोड़ी लेट हो गई। She said that, और वो कहती है her husband and brothers had gone for shooting birds. अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो मिसेस सैपलटन है वो क्या कह रही है नटल को कि मेरे हस्बैंड और मेरे ब्रदर हैं जो वो कहाँ पर गए हैं शूट करने, यानी कि शिकार करने के लिए गए हैं बर्ड्स का।
तो she told Nuttall that she has kept the window open for them to enter into the house. और वो कहती है कि ये जो रूम की विंडो है ये भी मैंने इसीलिए खोल कर रखी है ताकि वो घर में इसी विंडो के थ्रू आ जाएं। So that they do not spoil the carpet with their muddy shoes, ताकि वो जो मेन गेट है वहाँ पर कारपेट बिछा हुआ है तो अगर वो वहाँ से आएंगे तो उनके जो शूज़ है वो कैसे हैं, मिट्टी से भरे हुए हैं और वो उस कारपेट को गंदा कर देंगे। इसीलिए मैं क्या करती हूँ, इस रूम की जो विंडो है इसे खोल कर रखती हूँ ताकि जब वो शूट करके वापस आएँ तो वो इसी विंडो के थ्रू घर में आ जाएँ। अब यहाँ पर क्या होता है, मिस्टर नटल को क्या बताया जाता है वीरा के द्वारा कि वो लोग तो कभी वापस ही नहीं आए, तीन साल पहले गए थे एक बार और उसके बाद वापस ही नहीं आए। और यहाँ पर जो मिसिस सैपलेटन है वो कहती है कि वो आने वाले होंगे, वो शूटिंग करने के लिए गए हुए हैं। तो अब इससे क्या लगता है मिस्टर नटल को कि शायद जो मिसिस सैपलेटन है वो सदमे में है, यानी कि वो एक्सेप्ट ही नहीं कर पाई है अभी तक उनकी डेथ का। Mister Nuttall try to change the topic. अब वो सोचते हैं कि मैं इस टॉपिक को ही चेंज कर देता हूँ। But she continue talking about the shooting and the shortage of bird. लेकिन जो मिसिस सैपलेटन होती है वो शूटिंग के बारे में ही और किस तरीके से जो बर्ड्स हैं वो कम होते जा रहे हैं, उनकी संख्या कम होती जा रही है, उसके बारे में बात करती है। She realise that और वो रिलाइज सॉरी ही रियलाइज that <clears throat> तो जो नटल है वो ये रियलाइज करता है Her eyes were directed to the window and the lawn and was paying only a little attention to him. तो अब जो मिस्टर नटल है उसे ये लगता है कि जो मिसेस सैपलेटन है वो अपना ज़्यादा ध्यान कहाँ दे रही है, विंडो की तरफ और लॉन की तरफ, और जो मिस्टर नटल है उनकी बातों की तरफ वो वो बहुत कम अटेंशन ध्यान दे रही है। Suddenly she look toward the window, और अचानक ही क्या होता है कि जब वो विंडो की तरफ देख रही होती है Mrs Sappleton and cried that, तो वो बोलती है they were on time for tea, कि उनके आने का समय हो चुका है और वो आते ही क्या पियेंगे, चाय। फ्रैम्पटन यानी कि नटल शिवर्ड विथ फियर, तो अब ये जो नटल है जैसे वो ये बात सुनते हैं कि वो आ रहे हैं तो वो डर जाता है और इसी डर के कारण वो कांपने लग जाता है। And turn towards Vera to express sympathy, और वो वीरा की तरफ देखता है और उसे सिंपैथी यानी कि सहानुभूति भरे भाव में देखता है, क्योंकि उसको तो लगता है कि जो वीरा ने बातें बताई हैं वो सही हैं। But she was looking through the window with horror in her eyes. तो लेकिन अब क्या होता है, जो वीरा होती है वो भी इस तरीके से शो करती है कि ना ये क्या बोल रही हैं, ठीक है, और वो भी विंडो की तरफ देखती हैं और अपनी आंखों में और अपने फेस पर क्या है कि एक डर दिखाती है ताकि जो फ्रैम्पटन है उसे शक ना हो जाए कि वीरा ने जो बातें बताई हैं वो सारी एक झूठी स्टोरी है। He swung in his chair and look towards the window. अब ये जो नटल है वो तो डर के और ज़्यादा यानी कि कांपने लग जाता है और वो विंडो की तरफ देख रहा होता है। ही साथ तभी वो देखता है three figures carrying gun Walking across the lawn towards the window. फिर वो देखते हैं कि तीन लोग हैं और वो लॉन की तरफ से होते हुए विंडो के पास आ रहे हैं। और brown colour dog was with them, और उनके साथ एक डॉग भी है जिसका कलर कैसा है, brown. Nuttall hastily come out from there, तो जो नटल है वो जैसे उन लोगों को देखता है तो वो वहाँ से भाग जाता है। The man come in through the window, और जो मैन है यानी कि मिस्टर सैपलेटन वो वहाँ पर आते हैं विंडो से। एंड आस्क मिसेस सैपलेटन, और वो अपनी वाइफ से पूछते हैं who rushed out of the window the house, कि अभी कौन यहाँ से भाग कर गया है। She said that, तो वो बताती है ही वाज नटल, कि ये नटल है, who talk, who talk only about his illness, जो कि अपने बीमारी के चलते यहाँ पर आया था। ही रन्स, वो इस तरीके से भागा as if he saw some ghost, कि उसने कोई भूत देख लिया हो। यानी कि अब ये जो हस्बैंड वाइफ है वो उसके बारे में बात कर रहे थे। However Vera said that, तो जो वीरा है वो क्या कहती है, he was afraid of dog. अब वीरा बता नहीं सकती ना, मैंने तो झूठी कहानी सुनाई थी और उस कहानी से डर कर ये भागा है। तो वीरा कहती है कि ये तो उस डॉग से भाग गया। As once a group of dog chased him into a graveyard, तो वो बताती है कि जो नटल है उन्होंने मुझे बताया था कि उन्हें डॉग से डर लगता है क्योंकि एक डॉग्स का जो ग्रुप है उन्होंने उसके ऊपर झपटा मार लिया था जब वो ग्रेवयार्ड, ग्रेवयार्ड है कब्रिस्तान में थे, यानी कि वो वहाँ पर गए होंगे तब वहाँ पर जो डॉग का एक ग्रुप है उन्होंने उसके ऊपर झपटा मार लिया था। He spent a night in a newly dug grave, तो जो नटल होते हैं वो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं और वो वहाँ पर यानी कि थोड़ा दूर जाकर एक ग्रेव खोद लेते हैं नई, और वहीं पर एक पूरी रात बिताते हैं। And the dog growling all around him, और वो बताते हैं यानी कि जो वीरा है अब वो फिर से एक झूठी स्टोरी, पहले एक झूठी स्टोरी मिस्टर नटल को सुनाई, अब एक झूठी स्टोरी है जो वो किसको सुना रही है, मिसिस सैप-, सैपलेटन को, कि यानी कि इसको तो डॉग से डर लगता है। और एक बार क्या होता है कि जब ये ग्रेवयार्ड में था यानी कि कब्रिस्तान वाली साइड गया था तो वहाँ पर ये, यानी कि एक ग्रुप था डॉग्स का, उसने इनके ऊपर झपटा मार लिया था, उस, जिसके कारण क्या हुआ कि ये बहुत ज़्यादा डर गया और वहाँ पर इसने एक नई ग्रेव खोद ली थी। रात को पूरी रात उसने वहीं पर बिताई थी। And the dogs growling all around him, और जो डॉग्स थे वो चारों तरफ घुराते रहे यानी कि बार्किंग करते रहे, उसे ढूंढते रहे, लेकिन वो उस ग्रेव में से बाहर नहीं निकला। तो इस तरीके से वीरा ने एक और स्टोरी बनाकर जो मिस्टर एंड मिसेस सैपलेटन है उन्हें भी यानी कि सेटिस्फाइड कर दिया कि वो क्यों यहाँ से भाग गया। तो इस तरीके से आपकी इस प्रोज की समरी थी। होपफुली आपको ये जो समरी है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। एंड इसके साथ ही आप Nyi Shuruwat टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पर भी अगर आपको कुछ पूछना हो, किसी भी टॉपिक पर वीडियोस चाहिए तो आप बता सकते हो। So thank you friends for watching my video, thank you.